तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहला सवाल है कि Reliance Jio का जो फोन होगा, क्या वो Dual SIM सपोर्ट होगा या नहीं? तो जवाब ये है कि Reliance Jio का जो भी फोन आ रहा है, वो Dual SIM सपोर्ट नहीं होगा, इसमें आप एक ही SIM चला सकते हैं, और ये डिवाइस सिर्फ वोल्टी सपोर्टिड होगी, यानि कि आप अगर ऑपरेटर की SIM इसके अंदर यूज़ करना चाते हैं, तो नहीं कर पाएंगे, आपको इसके अंदर कुछ ही एप मिलेंगी, जैसे कि Jio एप या YouTube वगएरा इसके अंदर आपको मिल जाएगा, तो अगर आप बिना बड़ सब यूज़ के इस फोन को फिर भी चलाना चाते हो, तो आप ये फोन ले सकते हो, तीसरा सवाल है, 153 रुपे का क्या चक्कर है, 153 153 रुपे बिल्कुल उसी की तरह है, जैसे कि आप 309 रुपे का रिचार्च कराते थे Jio के लिए, जिसमें कि आपको 1 GB डेटा पर डे मिलता था, लेकिन आपको इसमें 153 रुपे में 500 MB डेटा पर डे मिलेगा, जिसमें कि आपको कॉल्स वगरा बिल्कुल फ्री होंगी, ब Jio एप के अंदर ओनलाइन टीवी देखने की भी फैसिलिटी दी गई है, तो आप इसे अपने टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं, यानि कि आपको स्पेशल अलग से रिचार्च नहीं कराना होगा, जो कि आप नॉर्बल टीवी देखने के लिए रिचार्च कराते हो, जैसे JV data खतम हो जाता है, तो आपका टीवी वहीं के वहीं बंद हो जाएगा, यानि कि आप टीवी नहीं देख पाएंगे, अब अगला सवाल जो है फोन की कीमत को लेकर, फोन कितने का है, जैसा कि अब हम सभी जान चुके हैं कि फोन की कीमत कुछ भी नहीं है, फोन फ्री में है लेकिन आपको इस फोन को लेने के लिए 15 सुर्पे deposit करने होंगे, जो कि as a security charge हो का, वो आपको 3 साल के लिए जमा करने होंगे, और अगर आप 3 साल बाद फोन को वापस करते हो, तो आपको 15 सुर्पे मिल जाएंगे, लेकिन ये practically इतना आसान नहीं है, क्योंकि किसने देखे 3 तो 3 साल के अंदर आपका फोन सही सलामत रहेगा, हो सकता है चोरी हो जाए या हो सकता है डेमिज हो जाए, और हो सकता है कमपनी की कोई policy हो, जैसे कि फोन में अगर कोई physical damage पाया गया, तो आपको refund नहीं मिलेगा, तो कुल मिलाकर सामने ये आता है कि फोन की केमत लगबग 1500 रुपे ही है, और 3 साल बाद मुझे नहीं लगता कि कोई फोन को वापस कराएगा, और ये सब सुनने के बाद अगर आप अभी भी confused हों कि ये फोन लें या ना लें, तो भाई मेरी राय तो यह है कि अगर आपके पास में कोई secondary device है, जिसमें की calls वगेरा सब कुछ free है, और आज कल वैसे भी wifi तो सभी के आसपास है ही, तो मेरे हिसाब से phone लेना बेकार है, और बाकी आपकी मर्जी, अगर आप कुछ नया experience लेना चाते हैं, तो phone को खरी सकते हैं, जो कि 24 अगत से मिलना शुरू हो जाएगा my geo app या geo website पर, और साथी geo के digital store पर, और जिसके delivery होने लेग तो हमारे चनल को subscribe जरूर करें, मैं हर तरह की tech related जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ, तो मिलते हैं अगले update में तब तक के लिए, बाबाई